हेलो नमस्कार दोस्तों, ह्यूमन के अंदर इवोल्यूशन तो आप लोगों ने सुना होगा, पर कभी पेमेंट के तरीकों के अंदर इवोल्यूशन सुना है? सालों साल में धीरे धीरे करके हम लोगों ने पेमेंट के तरीकों के अंदर भारी इवोल्यूशन किया, जिसके अंदर अगर आप समझोगे तो सबसे पहले जब हम लोगों का मार्केट नया नया बन रहा था, जब कॉइन वगैरह नहीं हुआ करते थे, ऐसे केस में हम लोग बार्टर सिस्टम का प्रयोग करते थे। इस बार्टर सिस्टम के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम ये थी कि किसी चीज की वैल्यू नहीं रहती थी। जैसे आप मेरे को गेहूं दे रहे हो, बदले में मैं आपको गोल्ड दे दे रहा हूं। कुछ चीजें जैसे एक्सचेंज करना है, मेरे पास अगर घोड़ा है और मेरे को उस घोड़े के बदले कोई सामान लेना है तो उसको मैं तोड़ नहीं सकता, घोड़े को ऐसा नहीं कर सकता कि आधा काट के आपको दे दिया, मेरे को वो पूरा ही देना पड़ेगा। तो वहां पर उस चीज की भी वो वैल्यू जो है वो कहीं ना कहीं कम होती थी। इस कारण से बार्टर सिस्टम जो था उसके अंदर कई सारी प्रॉब्लम के चलते हम लोग कॉइन के सिस्टम के ऊपर आए, हम लोगों ने कॉइन बनाए। अब कई सारे राजा अपने अलग अलग कॉइन बनाते थे। कोई राजा अपना बहुत अच्छा होता था तो वो गोल्ड का कॉइन बनाता था, धीरे धीरे करके वो गरीब हुआ तो उसने सिल्वर का बनाया, और फिर धीरे धीरे करके और गरीबी आई तो फिर धीरे धीरे करके उसने कोड़ियों का प्रयोग भी किया। अब होता क्या था, लोग क्या करते थे कि ये गोल्ड कॉइन को स्टोर करके रख लेते थे, इसको गलाते थे, सोना बना के बेच देते थे, जिसके कारण से मार्केट में कॉइन कम हो जाता था। इतना ही नहीं, इन कॉइन को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना बहुत मुश्किल हुआ करता था, क्योंकि, क्योंकि ये कॉइन बहुत भारी हुआ करते थे, मतलब ज्यादा पेमेंट जो है वो आप इन कॉइन के जरिए नहीं कर सकते। इस कारण से हम लोगों ने फिर नोट वगैरह बनाना शुरू किए। नोट वगैरह बने साहब। नोट के अंदर ही प्रॉब्लम थी कि आपको किसी को पेमेंट करना तो आपको सूटकेस लेके जाना, अब आप सूटकेस लेके जाओगे तो उसके अंदर भी एक समस्या है कि हो सकता है ट्रेन में वो चोरी हो जाए, हो सकता है कि आपके साथ कुछ और घटना हो जाए, घूम जाए वो सूटकेस। इतना ही नहीं, आप अगर समझोगे तो ये नोट के पेमेंट में भी आप कुछ करोड़ तक, कुछ लाख तक पेमेंट कर सकते हो, पर आपको और भी बड़ा पेमेंट करना है तो वो आप नहीं कर सकते, क्योंकि आप सूटकेस के अंदर पेमेंट कहां तक कितना लेके जाओगे। ऐसे केस में बड़े-बड़े पेमेंट के लिए हम लोगों ने एक नया सिस्टम चलाया, चेक सिस्टम। अब इस चेक सिस्टम के अंदर क्या प्रॉब्लम निकली? इस चेक सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम निकली कि चेक बाउंस हो जाता था। तो इस चेक सिस्टम के अंदर आप देखोगे तो एक और प्रॉब्लम है कि आपको चेक डालने बैंक के अंदर जाना है, किसी को चेक निकालना है, ठीक है, अगर चेक मेरे पास खत्म हो गया तो बैंक के पास जाना है, बैंक की लाइनों के अंदर लगना है, बैंक का सिस्टम शुरू हो गया। इन सारी चीजों के अंदर लोगों की सहूलियत जो है वो नहीं रही, क्योंकि सीधी सी बात है, बैंक में जाओगे बड़ी बड़ी लाइनों के अंदर खड़ा रहना पड़ेगा, बेफिजूल की चीज के अंदर आपका समय बर्बाद हो रहा था। ऐसी कंडीशन में हम लोगों ने एक और मोड ऑफ ट्रांजैक्शन यूज किया, हम लोगों ने ई ट्रांजैक्शन की शुरुआत की, जहां पर हम लोग ऑनलाइन पेमेंट करने लगे। ऑनलाइन पेमेंट जब करने लगे तो उसके अंदर एक बड़ा बदलाव आया, जब हर व्यक्ति ऑनलाइन पेमेंट का आज यूज कर पा रहा है, वो आया है upi के कारण, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। ये एक ऐसा इंटरफेस है जो कि एनपीसीआई द्वारा बनाया गया है और इसी इंटरफेस के जरिए आज आप गूगल पे, फोन पे, इन सारी चीजों का यूज कर पा रहे हो, अपने पेमेंट को सहूलियत से कर पा रहे हो, इवन आप बिल वगैरह भी इजीली भर पा रहे हो। ये upi है, ठीक है। और upi की इन्हीं सारी खासियतों के कारण आप देखोगे ना तो कई सारे लोग आज upi को यूज कर रहे हैं। अगर फरवरी की बात करूं, केवल फरवरी महीने में तो 453 करोड़ ट्रांजैक्शन देखने को मिले हैं, लगभग 3.26 लाख करोड़ लाख करोड़ का ट्रांजैक्शन हम लोगों को देखने को मिला है, जो दर्शाता है कि upi की इंपॉर्टेंस कितनी बढ़ रही है। और कोविड 19 जिस समय में हम लोग आपस में पेमेंट नहीं कर पा रहे थे, कोई मेरे मामा है जो बहुत दूर रहते हैं, उनको अर्जेंट पेमेंट की जरूरत है तो मैं उनके पास में नहीं जा पा रहा था, ऐसे केस में ये upi के अंदर और ग्रोथ देखने को मिली और पिछले साल के मुकाबले डबल आज upi का यूज हो चुका है। इसी upi की वजह से बेनिफिट हुआ गाँव के लोगों को। गाँव के लोगों को कैसे पेमेंट, अ, बेनिफिट हुआ? अगर आप गाँव में देखोगे तो वहां पर बैंक बहुत दूर पड़ता था। पहले क्या करते थे, वो घंटों तक वहां पर जाते थे, 50-50 60-60 किलोमीटर बैंक होता था, वहां जाते थे, वहां से पैसे निकालते थे और फिर पार्टी को पे करते थे, जो कि भी अपने आप में बहुत ही ज्यादा खतरनाक उनके लिए हुआ करता था। उनको कुछ पेमेंट निकालना, उसके अंदर 100 200 500 रुपए उनको खुद खर्चा करना पड़ते थे। ऐसी कंडीशन में उनको सहूलियत दी इस upi ने। पर अभी इस upi के अंदर भी आप एक प्रॉब्लम देखोगे कि ये केवल स्मार्टफोन पे अभी तक यूज होता था। अब rbi क्या कर रही है कि ये जो पेमेंट सिस्टम है इसको इंक्लूसिव रूप से देख रही है कि आज अगर आप फोन के अंदर बैंकिंग की सुविधा को प्रयोग कर पा रहे हो तो वो गांव-गांव में हो पाएगा स्मार्टफोन के जरिए। पर आज भी 40 करोड़ लोग देश के अंदर ऐसे हैं जो कि इस upi को यूज नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनके पास में स्मार्टफोन नहीं है, उनके पास में छोटे फोन है। छोटे फोन मतलब वो जो कीपैड वाले फोन आते हैं जिन्हें हम लोग फीचर्ड फोन कहते हैं, उनके पास में वो है और उनके अंदर upi का प्रयोग नहीं हो पाता था, जिस कारण से वो लोग वंचित रह जाते थे इस upi के पेमेंट के लिए। रिसेंटली rbi द्वारा upi123Pay करके एक नया सिस्टम लेके आया गया, जिसके अंदर आपके फोन में कभी इंटरनेट ना हो तो भी आप पे कर पाओगे और आपके पास में स्मार्टफोन ना हो, छोटा फोन हो, तब भी आप पेमेंट कर पाओगे। आपको एक कॉन्टैक्ट नंबर दिया जाएगा, इस कॉन्टैक्ट नंबर के ऊपर आप कॉल करो। नंबर है zero eight zero four five one six three triple six. इस नंबर के ऊपर आप कॉल करो, उसके बाद में आप चेक करो कि आपको कौन सा पेमेंट करना है, किस प्रकार का पेमेंट करना है, आपको फास्टैग पेमेंट करना है, आपको कोई सा बिल भरना है या फिर किसी व्यक्ति को पे करना है। उस चीज को आप चूज करो और उसके बाद में पे करो। शुरुआत में जब आपको अपने इसको रजिस्टर करना होगा तो ऐसे केस में आपको अपने फोन को बैंक से लिंक करना पड़ेगा। फोन को बैंक से लिंक करने के लिए आपको अपने डेबिट कार्ड को अपने फोन से लिंक करना पड़ेगा, जहां पर आपको एक upi पिन बनाना पड़ेगा अपने डेबिट कार्ड के लिए। उसके बाद में आप इजीली उस 6 नंबर के upi पिन के जरिए एक छोटे फोन से यानी कि कीपैड फोन से भी यूज कर सकते हो upi service. इवन अगर आपके पास स्मार्टफोन है पर उसके अंदर इंटरनेट की सुविधा नहीं है, कई बार इंटरनेट नहीं आता है, तो वैसी कंडीशन में भी आप इस चीज को यूज कर सकते हो। स्मार्टफोन वाले भी इस चीज को यूज कर सकते हैं, जो अपने आप में बहुत ज्यादा बेहतरीन है। इसके अंदर आप फास्टैग पेमेंट कर सकते हो, आप बिल्स वगैरह भर सकते हो, मतलब वो सारी चीजें जो upi से की जा सकती है वो सब कुछ यहां पर किया जा सकता है। इवन आप अपने मोबाइल का रिचार्ज भी करा सकते हो। इससे बेनिफिट किसको होगा? देश के अंदर कई सारे लोग हैं, जैसे कई सारे बुजुर्ग लोग हैं, आज जैसे आपके दादाजी दादी जी वगैरह, उनके पास में स्मार्टफोन बहुत मुश्किल है, वो छोटा फोन चलाते हैं, ठीक है, तो उनको सहूलियत होगी। इवन आप देखोगे तो कई सारे ग्रामीण इलाकों में गरीब लोगों के पास में वो छोटे फोन होते हैं, तो उनको भी बहुत ज्यादा सहूलियत यहां पर होने वाली है।
इसके अलावा एक प्रॉब्लम भी है। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि मैसेज सर्विस को थोड़ा फास्ट करना पड़ेगा इस केस में, अगर हम लोग ये चीज कर रहे हैं ना, क्योंकि क्या होता है जैसे दुकान वाले को हम लोगों ने पेमेंट किया, आज दुकान वाले को हम लोगों ने पेमेंट किया, मान लो फोन पे से किया, तो इमीडिएटली फोन पे शो कर देता पेमेंट डन, और उसको दिखा के आप निकल जाते हो। पर अगर इस चीज की बात करें, छोटे फोन की बात करें, तो वहां पर ऐसा कुछ लिखा हुआ आएगा नहीं, वहां पर तो मैसेज आएगा कि हाँ आपके अकाउंट से पैसे कट गए। ऐसी कंडीशन में वो जो मैसेज की सर्विस है वो फास्ट होनी चाहिए, नहीं तो अगर 10-15 मिनट बाद आ रहे हैं तो पेमेंट करने के 10-15 मिनट तक एक व्यक्ति को रुकना पड़ेगा, जो कि उसके लिए और सहूलियत को कम करेगा। इसके अलावा rbi द्वारा एक और इंपॉर्टेंट चीज की गई है। कई बार आपने देखा होगा कि आप पेमेंट करने जाते हो दुकान पे और वो पेमेंट अटक जाता है, वो उसके पास में जाता नहीं है, वो वहीं रुक जाता है। अब आपको डर लगता है कि क्या करूं, वापस पेमेंट करूं क्या, वापस पेमेंट करूंगा तो दो बार कट गया तो क्या होगा। इवन कई सारे लोगों को ऐसा भी होता है कि Digital payment यूज करते नहीं आता है। इवन कई सारे लोग जैसे दुकानदार है, उनके पास में क्यूआर कोड होता है, कई बार वो क्यूआर कोड नहीं चल रहा होता। ऐसी कई सारी चीजें होती हैं, कई सारे डिस्प्यूट होते हैं, तो कई सारी जानकारी की जरूरत होती है Digital payment. ये तो मैंने आपको upi की बताई, ऐसे कार्ड के अंदर भी होता है, क्योंकि कार्ड भी अपने आप में एक Digital payment है। ऐसे ही एनईएफटी वगैरह भी होते हैं। इन सब के अंदर प्रॉब्लम्स होती हैं। इन सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोगों को एक Helpline number की जरूरत थी। रिसेंटली rbi द्वारा 24/7 Helpline सर्विस शुरू की गई है। इस Helpline सर्विस का नाम है digisaathi। digisaathi जो है वो रिसेंटली rbi द्वारा शुरू किया गया। इस digisaathi को भी हम लोग समझेंगे, बट उसके पहले अभी Unacademy के ऊपर ऑफर अवेलेबल है। लगभग आपको 32% तक का डिस्काउंट मिलेगा विद 18 मंथ सब्सक्रिप्शन। कोई भी आप कॉम्बो लेते हो, चाहे आप प्लस का लो चाहे आप आइकॉनिक का लो, याद रखना आपको जो कोड यूज करना है वो है S R C ten. S R C ten code का यूज करने के बाद में आपको पर्सनल मेंटरशिप मेरे द्वारा मिलेगी, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग समझते हैं digisaathi क्या है। digisaathi की अगर हम लोग बात करें तो कई बार ऑनलाइन पेमेंट जैसे एटीएम है, जैसे क्यूआर पेमेंट्स है, जैसे मोबाइल या नेट बैंकिंग है, इन सारी चीजों के अंदर जो भी जानकारी की आपको जरूरत लगती है वो जानकारी इस Helpline number के जरिए आपको दी जाएगी। न केवल आपको जानकारी दी जाएगी बल्कि यहाँ पर बैंक और इंस्टीट्यूशन का अगर नाम डालोगे तो उस बैंक का कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा। जैसे जिस बैंक का आपका कार्ड है आपको उससे जानकारी चाहिए तो आप वो चीज भी कर सकते हो। पैसे कटे या नहीं, पैसे फ्यूचर में कटेंगे कि नहीं कटेंगे, अगर मेरा पेमेंट अटक जाता है तो क्या रूल्स होते हैं, वो सब कुछ आप अपनी बैंक से डायरेक्टली पूछ सकते हो। उनके कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको यहां पर दिए जाएंगे digisaathi के अंदर। इतना ही नहीं, इस digisaathi को किस तरीके से एक्सेस करना है तो इसकी एक अलग से वेबसाइट भी है जो कि digisaathi डॉट इन्फो है। वहीं आप देखोगे तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर भी आप लोगों को दिए गए। इन कॉन्टैक्ट नंबर के जरिए भी आप कॉल कर सकते हो डायरेक्टली digisaathi के अंदर, ठीक है। आप डायरेक्टली रीच आउट कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो, अ, इसके अंदर बैंक और नॉन बैंक दोनों के कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं और एनपीसीआई द्वारा ये ऑपरेट किया जाता है और मेंटेन किया जाता है, ठीक है। इसके अंदर जो भाषा का प्रयोग है वो हिंदी और इंग्लिश में ही है। अभी जो आपको जानकारी मिलेगी वो हिंदी और इंग्लिश में ही मिलेगी।
इन फ्यूचर और दूसरी ये लैंग्वेज जो है वो यहाँ पर इंक्लूड की जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे एस आर सी टेन कमेंट करो। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना है तो दोस्तों आपको कोड यूज करना है एस आर सी टेन। और याद रखना आपको इस लेक्चर की और सारे लेक्चर की update PPT PDF S R C ten Telegram group के ऊपर मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपको ये कॉम्बो का ऑफर की आवश्यकता है तो अभी जाओ सब्सक्राइब करो। मेरे द्वारा पर्सनल मेंटरशिप चाहिए। अगर आप लोगों को आपकी तैयारी के अंदर एक बेटर एज चाहिए तो उसके लिए आपको जो कोड यूज करना है वो है एस आर सी टेन। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।